अब B A B com B S C और एम ए एम कॉम करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्ड असाइनमेंट और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers DAV college gate के सामने सिवान।
थायराइड, शुगर और मोटापे से हैं परेशान तो मेट्रो हॉस्पिटल सिवान है एक बेहतर समाधान। डॉक्टर एम एस अहमद अंतर्राष्ट्रीय कुशलताओं के साथ दे रहे हैं सेवाएं। संपर्क करें centre point, Chakiya Bindusar road, Siwan.
नमस्कार, आप देख रहे हैं ATN LIVE और मैं हूं चंदन। इधर नगर परिषद चुनाव को लेकर के सरगर्मी काफ़ी तेज हो गई है। तमाम प्रत्याशी अलग अलग इलाकों का दौरा कर रहे हैं और सभी लोगों से अपने अपने पक्ष में मतदान करने की अपील कर रहे हैं। और इसी क्रम में आज मुलाकात हो रही है संजय ठाकुर। संजय ठाकुर समाज के लिए लगातार कभी भी खड़े रहते हैं और कोई भी सामाजिक कार्य रहता है तो अग- अ, लगातार ये बढ़ चढ़ कर उसमें हिस्सा भी लेते हैं। हमारे साथ संजय जी मौजूद हैं। संजय जी, ये बताइए कि इस बार तो आ, आम लोग अब चेयरमैन और या फिर डिप्टी चेयरमैन का चुनाव करेंगे, तो ऐसे में आपकी क्या कुछ तैयारी है? आप पहले भी पार्षद का चुनाव लड़ चुके हैं, तैयारी किस तरह की है, क्या कुछ है?
देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र बाबू और हिंदू मुस्लिम एकता के प्रतीक डॉक्टर मौलाना मजहरुल साहब को धरती को मैं नमन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ और साथ साथ आपके चैनल को भी और सीवान नगर वासियों को 101 बार मेरी तरफ से प्रणाम, सलाम, आदाब।
क्या कुछ तैयारी है आपकी? तमाम लोग लगे हुए हैं, अपनी अपनी जीत के दावे भी कर रहे हैं, आप देख भी रहे होंगे। आपकी क्या कुछ तैयारी है, कौन सा चुनाव लड़ेंगे? क्योंकि इस बार तो पहली बार मौका मिलेगा आम जनता को डिप्टी चेयरमैन और चेयरमैन का चुनाव करने।
जी लड़ेंगे हम, पब्लिक को चुनना है, पब्लिक अच्छा साफ छवि को कैंडिडेट को चुनेगा अब और सभापति बनाएगा, इसलिए हम भी तैयार हैं। हमारे में भी कोई ऐसा दाग फाग तो है नहीं, हम अच्छे हर एक कैंडिडेट से मजबूत हैं। अच्छा रिस्पांस हमको मिल रहा है टाउन के अंदर, जनता ने हमको सपोर्ट किया कि नहीं आइए आइए, तो हम आकर लड़ रहे हैं, अपना पोस्टर बैनर सब अथी किए हैं और जनसंपर्क में हम लगे हुए हैं।
मतलब कि जनता का डिमांड है कि संजय जी आइए आप चुनाव लड़िए, तो आप आ गए।
जी।
क्या कुछ मुद्दा है चुनाव का? कुछ आपने सोचा होगा कि अगर जनता ने मौका दिया या फिर इन मुद्दों को लेकर के जनता के बीच जाएंगे, क्योंकि नगर परिषद की जो स्थिति रही वो आपसे छुपा नहीं है। शहर शहर में आप लोग सटे हुए हैं, भ्रष्टाचार बिल्कुल चरम सीमा पर रहा। अगर पिछले कई सालों का आंकड़ा अगर देख लें तो आपका क्या कुछ मुद्दा रहेगा चुनाव में?
भ्रष्टाचार तो हम तो नहीं हटा सकते हैं, इसलिए कि बहुत लोग भ्रष्टाचार हैं, ठीक है, लेकिन रह गई अगर जनता हमको मौका देती है तो हम बढ़िया से चलाएंगे, सबको साथ लेकर चलेंगे, सबको साथ, सबको विकास। और जाम के समस्या है सीवान के अंदर, नाली है, रोड है, बिजली का समस्या है, ऐसे सारे जो है अ, मेडिकल का है, ये सब हम देखेंगे, अच्छा से चलाएंगे। किसी को मौका नहीं मिलेगा कहने के लिए। मान लीजिए पाँच साल के लिए अपना जनता वोट करेगी तो उसको हम फेंका फेंकी इधर लोकल लोकी नहीं करेंगे।
कचरा घोटाला, अलकतरा घोटाला, डस्टबिन घोटाला हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। हम ईमानदारी से करेंगे।
ईमानदारी से आप काम करेंगे।
जी, कि अगला अगला टर्म में भी जनता हमको फिर मौका देगी।
क्या लग रहा है कि आम आदमी को इस बार पहली बार मौका मिला है, कितना इसका फायदा सीधे सीधे आपको हो सकता है?
क्या?
आम आदमी को इस बार मौका मिला है कि चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का चुनाव करें। पहले देखा जाता था कि वार्ड पार्षद जीत कर जाते थे और अध्यक्ष बनने के लिए बोलियां लगती थी, रुपए के खेल चलते थे। तो इस बार अब आम आदमी चयन करेगा, तो ऐसे में आपको कितना इसका बेनिफिट मिलेगा?
पहले तो हम बिहार सरकार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को धन्यवाद देते हैं और उनको भी प्रणाम करते हैं कि ये राजतंत्र से हटाकर लोकतंत्र के अधिकार दिए हैं, इसलिए मैं उसको प्रणाम करते हैं, बिहार सरकार को प्रणाम करते हैं। बहुत अच्छा।
क्या लग, और क्या लग रहा है कि अभी तो जनरल सीट है, महिला सीट है, जनरल सीट है, क्या लग रहा है, चर्चा कई तरह की चल रही है कि बदलाव भी हो सकता है, आपको क्या लग रहा है?
ये लग रहा है कि अति पिछड़ा में जाना चाहिए, इसलिए कि अगर बढ़िया से सर्वे हो जाए तो अति पिछड़ा के ज़्यादा यहाँ वोट है। मैं यहाँ दावेदारी ठोका हूँ, इसीलिए पब्लिक हमको बोला है भाई, तो हम लड़बे करेंगे फिर, इसीलिए।
इस बार आपको मौका मिलना चाहिए जनता।
जी जी।
और क्या कुछ आप सोचे हैं शहर में विकास करने के लिए, कुछ आपने सोचा है कि अगर जनता ने मौका दे दिया तो क्या कुछ प्लान होगी, कैसे शहर को साफ सुथरा रखेंगे, कैसे उसको नीट एंड ग्रीन बनाएंगे?
पहले तो देखिए, पहले तो कोई भी अगर जीत कर जाता है तो अगर वो साफ रहेगा तो साफ अपना काम करेगा, और लसर फसर रहेगा तो लसर फसर रहेगा। पहले तो सिवान तो इतना महकता है, गंदगी की अंबार है, पहले तो साफ उसको विधि व्यवस्था तो करना ही पड़ेगा, अच्छा से रखेंगे। अब ऐसा थोड़ा है कि झगड़ावा बढ़ है तो इसको कर देंगे हम रामराज मोड़ कर देंगे, ऐसे तो थोड़ा हम कर सकते हैं। इतना है कि पब्लिक हमको वोट देगी, जनता वोट देगी तो हम उसको खरा उतरने के काम करेंगे।
बहुत सारे उम्मीदवार हैं जो अपने अपने जीत के दावे भी कर रहे हैं, तो ऐसे में क्या लग रहा है कि लड़ाई कितनी कठिन होगी या आसान होगी?
देखिए, ना कठिन है ना कुछ भी, ठीक है। जनता के दरबार से जो भी फैसला आएगा वो बहुत अच्छा आएगा। हमें पूर्ण विश्वास है कि जनता इस बार हमको मौका जरूर देगी एकदम। जी, विगत 20 वर्षों से सिवान की जनता 60 परसेंट जनता हमको जानती है। जी, एक तो एकदम कंफर्म है।
किस मायने में जिसे आपको जानती है, क्या आपने ऐसा किया है?
बस इसी महीने में सब समाज से मिलजुल रहते हैं, पढ़ाई लिखाई सब हमारे टाउने से है, सब कुछ है।
एकदम आप समाज के लिए जुड़े रहे।
जी, एक और आपसे बात बात बताना चाहते हैं, जिस जिस समाज से हम बिलोंग करते हैं, जो उस समाज से जननायक कर्पूरी ठाकुर जी आते हैं, आपको मालूम होगा। और कर्पूरी ठाकुर जी के नाम पर विगत 40 वर्षों से बिहार में राजनीति हो रहा है।
दूसरे लोग कर रहे हैं।
जी, दूसरे लोग कैसे कर रहे हैं? बिहार में राजनीति हो रही है। हमारी माली समाज के लोग से नहीं, कर्पूरी जी के अथी से। जैसे मैं पंद्रह साल तो लालू राबड़ी जी के सरकार चला, उसके बाद पब्लिक जो नकार दिए, उसके बाद माननीय श्री नीतीश कुमार जी आए, एकदम धरातल पर, उनको विचारधारा को, काम को अपनाए करके दिखा रहे हैं वो। कागज़ में के चल रहे हैं।
उनके बताए गए रास्ते पर ये लोग चले।
तो मान लीजिए हमारे समाज के लोग से चालीस बरस लोग सत्ता में आए हैं और उनके नाम पर जो कर रहे हैं तो हम काहे नहीं आए? हमको जनता जो मौका दे रही है, बुला रही है तो जइबे करेंगे।
लेकिन यहाँ पे काफ़ी कहा जा रहा है कि दबंग टाइप के भी उम्मीदवार यहाँ पे चुनाव लड़ रहे हैं। सामने कुछ चेहरे दिखाई दे रहे हैं, अभी बहुत सारे चेहरे हैं जो कि परिसीमन जब आ जाएगा तो उसमें दिखाई देंगे। तो इन तमाम लोगों को कैसे झेलेंगे आप?
ऐसे कोई, ऐसा कोई बात नहीं है, ठीक है। जनता साफ़ छवि आदमी को चुनेगा और सभापति, उप सभापति बनाएगी सिवान की जनता। ये हमें हंड्रेड परसेंट अथी है, कन्फर्म है, उससे कोई ये नहीं है। दबंग से
अगर मान लीजिए कि सीट जो है अगर इसी तरह रह गया जिस तरीके से चेयरमैन का सीट है, तो ऐसे में क्या संजय ठाकुर जी उपसभापति के लिए भी दावेदारी कर सकते हैं?
रोक सकते हैं, उसमें भी लड़ सकते हैं, उप सभापति में लड़ सकते हैं। इसलिए तो माना जनता बोल रही है कि लड़ना है तो लड़ना है, इसी हर हालत में लड़ना है।
मतलब यह माना जाए कि जब चेंजिंग हो जाएगा, अति पिछड़ा हो जाएगा, तो संजय ठाकुर वहाँ पे जो है कि जेंट्स अगर हो गया तो संजय जी जो है चेयरमैन की दावेदारी करेंगे, आ नहीं तो फिर उपसभापति तो है उसकी।
जी, उसके लड़ाई में तो है ही है हम जब लड़ेंगे जी।
तमाम बहुत सारे लोग हैं, लंबी एक लिस्ट है जिस जिस तरह से देखी जा रही है, तमाम बोर्ड्स होर्डिंग सारे सारे जगह पर लगे हुए हैं। तो फिर कैसे माना जाए जनता आखिर किस तरह के लोगों को इस बार चुनने जा रही है?
अरे सही साफ छवि को इंसान को चुनेगी, इसलिए तो मान लीजिए जब से है हम बीस बरस से सुन रहे हैं नगर पालिका सिवान घोटाला ही घोटाला, एफ आई आर है, ये जांच वो जांच सब किसी पर तो चल ही रहा है। जो लिए चार पाँच को देख लीजिए उठा कर यहाँ से, तो सब लोग तो घोटाले ही में हैं। तो मान लीजिए साफ है सब के जनता यहाँ चुनेगी।
आप पर लोग क्यों भरोसा करें और कैसे भरोसा करें कि नहीं आप आएंगे तो इस तरह का काम?
हमको लोग जानती है भाई, उस जात से आते हैं, पिछड़ी जात से आते हैं, इसीलिए
क्या सीवान शहर की जो जनता है, जो नगर परिषद क्षेत्र की जनता है, इनसे क्या कुछ आग्रह अपील करेंगे आप?
हमको वोट दीजिए, वोट देकर हमको जिताइए, एक बार मौका दीजिए। आप पाँच साल के लिए अपना हाथ काट रहे हैं तो भाई दीजिए आपको वोट को हम इधर उधर फेंकने कुदाने को काम नहीं करेंगे, इज्जत से हम चलाएंगे। फिर मौका हमको दीजिएगा, अच्छा रहेंगे तो फिर हमको लाइएगा लोग।
लेकिन पैसे का भी खेल चल रहा है इसमें।
इसमें कोई पैसा के हमको नहीं है, हम ज़मीनी आदमी हैं, ठीक है। हम ज़मीन से चलते हैं, मोटरसाइकिल से चलते हैं, हमको हवा हवाई में नहीं है, हम ज़मीनी से काम करते हैं, जनता को सेवा करते हैं, ठीक है।
चलिए, आपने देखा कि ये संजय ठाकुर जो कि पकोलिया गांव के रहने वाले हैं और पकोलिया गांव इस बार नए परिसीमन में आ रहा है नगर परिषद क्षेत्र में। ऐसे में इसके पहले भी ये चुनाव हालांकि लड़ चुके हैं, वार्ड परिषद का भी चुनाव ये लड़ चुके हैं। और इस बार लगातार एक चीज़ आपको बता दें कि संजय ठाकुर जब जब कोई कोई कार्य होता है, सामाजिक कार्य, तो बढ़ चढ़कर रुचि रखते हैं और बिल्कुल आ, हवा हवाई एक हाई फाई जो आदमी बोले जाते हैं उस तरह का नहीं है, बिल्कुल एक आम इंसान है। कभी भी बाइक से आराम से जाते हैं कहीं भी कि ज़रूरत पड़ती है तो। और इस बार जनता के बीच है। अगर जिस तरीके से महिला जो जनरल सीट है चेयरमैन का, आ, जैसे कि चर्चा चल रही है कि बदलाव हो सकता है, इनका कहना है कि अति पिछड़ा हो सकता है, जेंट्स हो सकता है, तो उस परिस्थिति में अगर अति पिछड़ा जेंट्स हो गया तो उस परिस्थिति में ये चेयरमैन के खुद दावेदार होंगे, और अगर नहीं हुआ तो उप सभापति के लिए इनकी जोरदार तरीके से दावेदारी होगी। तो अब ऐसे में देखना होगा कि सीवान नगर परिषद क्षेत्र की जो जनता है किसे आशीर्वाद देकर के और इस बार नगर परिषद के उन तमाम सीटों पर भेजने का काम करती है, यह तो खैर आने वाला वक्त ही बताएगा। हमारे सहयोगी आशीष कुमार गोलू के साथ चंदन कुमार, ATN LIVE सी।
सिवान का सबसे विश्वसनीय Bharat store, Darbar market, main road, Siwan. Bharat store में मिलेंगे Realme, iPhone, OnePlus, Oppo, Vivo, Samsung के साथ और भी कई कंपनियों के मोबाइल। जीरो परसेंट फाइनेंस की भी सुविधा। आज ही चले और अपना मनचाहा हैंडसेट ले। Bharat store, Darbar market, main road, Siwan. Mobile number nine seven zero nine nine four double five two nine eight seven eight nine three one two two nine three.